वेलकम टू स्टूडेंट सक्सेस बाई जे एस धन्जू स्टूडेंट्स जैसे कि आप सब जानते हो कि पिछले टू येर से कोई भी एक्जाम गवर्मेंट ने नहीं लिया विकल्स कोविड का टाइम था तो इसलिए सभी एक्जाम पेंडिंग चल रहे थे तो अभी सभी एक्जाम की डेट आना शुरू हो गई है तो मैंने गवर्मेंट एक्जाम की एक सीरीज टार्ट की है जिसमें मैं आप सब को कॉम्प्यूटर के मिक्स्ट MCQ कुशन करवाने जा रहा हूँ तो अभी तक इस सीरीज के सेट 2 रिलीज हो चुके हैं अगर आपने वो सेट्स नहीं देखे तो आप उन सेट्स को Student Success by JS धंजू चैनल की Government Exams 2021 की प्लेलिस्ट से जाके देख सकते हो Students हम जितने भी कुशन्स इस सीरीज में डिस्कस कर रहे हैं वो सारे के सारे कुशन्स प्रीविएस एक्जाम्स के कुशन पेपर्स में से लिए गए हैं इस वीडियो की PDF फाइल आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं PDF आप टेलिग्राम ग्रूप से भी डाउनलोड कर सकते हैं अगर आपने अभी तक टेलिग्राम ग्रूप जॉइन नहीं किया तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है आप वहाँ से जाके टेलिग्राम ग्रूप जॉइन कर सकते हो टेलिग्राम ग्रूप से आपको सारे की सारे PDF एक ही बार में मिल जाएंगी Let's start with first question Dash enables you to simultaneously keep multiple web pages open in one browser window जब आप एक ही browser में multiple web pages open करना चाहते हो तो आप कैसे कर सकते हो तो इसका correct answer है option B Tab row से यह देखिए जैसे यह आपके सामने एक web browser है Google Chrome ऐसे ही बहुत सारे web browsers है जैसे Mozilla Firefox, Opera, Safari तो आप किसी भी web browser की अगर बात करते हो आप यहाँ से different tabs open कर रहे हो तो इसे हम बोलते हैं tab row means आप इन में different web pages, multiple web pages एक साथ एक ही browser में open कर सकते हो Next question The software used to navigate through the web is known as वो कौन सा software होता है जिसके through हम web assess कर सकते हैं means कौन से software की help से हम internet चला सकते हैं इसका correct answer है option B web browser तो अभी मैंने बताया कि different तरह के web browsers market में available हैं आप कोई भी web browser use कर सकते हो जैसे यह देखिए mozilla, firefox, uc browser, google chrome, safari, opera तो यह different web browsers आपके पास available हैं यह आप पे depend करता है कि आपको कौन सा web browser use करना है Next question को continue करने से पहले मैं आप सब को एक चीज बताना चाहूंगा कि students कभी भी आपने आज का काम कल पे नहीं डालना जो इंसान आज का काम कल पे डालता है वह life में कभी grow नहीं कर सकता अगर आपने यह decide किया है कि मैंने यह काम करने के बाद ही आज सोने जाना है तो आप उस काम को complete करने के बाद ही सोने जाओ इससे आपकी life में बहुत बड़ा change आएगा और आप step by step success की ओर बढ़ते चले जाओगे तब ही तो कहते हैं मंजिल उनी को मिलती है जो निरंतर चलते हैं because consistency is the key to success next question human beings are referred to as homo sapiens which device is called silicon sapiens human beings को homo sapiens बोला जाता है और वो कौन सा device है जिसे silicon sapiens बोला जाता है तो इसका correct answer है option B computer तो computer को silicon sapiens क्यों बोला जाता है मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि जितनी भी chips हम computer के motherboard पे use करते हैं तो वो किस material से बनती है silicon से तो इसलिए computer को silicon sapiens बोला जाता है तो जब भी आपको silicon chip याद आएगी तो आपको याद आजाएगा कि computer को silicon sapiens बोला जाता है next question the PC productivity tool that manipulates data organized in rows and columns is called dash तो वो कौन सा PC का productivity tool है जिसकी help से हम data को rows and columns में organize कर सकते हैं तो इसका correct answer है option a spreadsheet यह question बौत ही important है और अलग-लग exam में अलग-लग तरीके से पूछा जाता है यह देखी यह आपके सामने है MS Excel तो MS Excel की help से हम spreadsheets बनाते हैं तो spreadsheets में क्या-क्या होते हैं तो spreadsheets में यह जैसे यह आपको नजर आ रहा है selected यह है एक column और यह देखी जैसे मैंने यह select किया तो यह है एक row तो spreadsheet में data को हम rows and columns में organize करते हैं एक और question है जो कि competitive exams में अक्सर पूछा जाता है और वो है कि सबसे smallest unit कौन सा होता है spreadsheet में यहां फिर Excel में तो सबसे smallest unit कौन सा है यह cell जिसे मैंने select किया हुआ है तो cell is smallest unit in Excel next question यहां पर यह किस disk की बात कर रहा है तो यहां पर hard disk की बात हो रही है कि hard disk को किस process के through tracks and sectors में divide किया जाता है तो इसका correct answer है option C formatting तो operating system में हम hard disk की जब formatting करते हैं तो disk जो है वो tracks and sectors में divide हो जाती है next question which port connect special types of music instruments to sound cards तो वो कौन सी port है जिसकी मदद से जिसकी help से हम special types of music instruments को sound card के साथ connect करते हैं तो इसका correct answer है option C M-I-D-I तो सबसे पहले बात करते है M-I-D-I की full form क्या होती है तो M-I-D-I की full form होती है musical instrument digital interface तो यह देखिए जैसे यहां पर यह computer है तो computer को different musical instruments के साथ connect किया हुआ है किसके थूँ M-I-D-I interface के थूँ तो different musical instruments को connect करने के लिए क्या use होता है M-I-D-I interface तो यहां पर दो ports होती है in and out तो यह देखिए M-I-D-I में in and out दोनो ports आपको नजर आ रही है तो यहां पर question में भी यही पुछा था कि वो कौन सी ports हैं जो special musical instruments को connect करती है sound cards के साथ तो इसका answer हुआ M-I-D-I next question the basic unit of worksheet into which you enter data in Excel is called A तो अभी start में एक question आया था जिसमें मैंने आपको बताया था कि basic unit smallest unit कौन सा है spreadsheet में या worksheet में तो इसका correct answer है option B cell तो cell एक basic unit है या smallest unit है जिसके through Excel में data enter किया जाता है next question a dash is a collection of information that determines which files you can assess and which settings you use तो इसका correct answer है option C user account तो user account से आपको permission मिलती है कि आप कौन-कौन सी files को assess कर सकते हो operating system में और सारी की सारी settings यहीं पे होती है कि किन-किन files पे आपको assess मिलेगा या नहीं तो user account is right answer next question what is firewall in computer network तो इसका correct answer है option C a system designed to prevent unauthorized assess वो system जिसकी help से हम अपने system को means computer system को बचाते हैं unauthorized persons से तो उसे हम क्या बोलते हैं firewall firewall बहुत ही important concept है हम इसे अच्छे से समझ लेते हैं तो यह देखिए जैसे यह आपको एक wall नजर आ रही है तो firewall एक wall की तरह काम करती है means जैसे यह है आपका system यहाँ पे local area network जहाँ पे आपने PCS लगाए हुए है और यह है outside world means internet wide area network तो firewall क्या करेगी जब भी कोई unauthorized person यहाँ से एक PC से इधर वाले PC पे attack करेगा यह इस PC को assess करने की कोशिश करेगा तो यह firewall एक protection का काम करेगी और इस PC को इस PC से कोई भी assess नहीं मिलेगी अगर यह PC इन में से किसी भी PC पे assess ले लेता है वाइरस की help से इन PCS को damage कर सकता है तो firewall की help से हम अपने PCS को protect करते हैं अच्छा यहाँ पे एक firewall से related एक और कुशन आता है कि firewall hardware है या software तो इसका answer है both firewall hardware भी है और software भी है तो इतनी information firewall के regarding आपके exam के लिए sufficient है next question which of the following is not an operating system इन में से कौन सी option operating system नहीं है तो इसका correct answer है option B Oracle Oracle operating system नहीं है तो Windows का आप सब को पता है कि यह operating system है Linux भी operating system होता है और DOS इसके बारे में अगर आपको नहीं पता तो आप याद कर लीजिए कि DOS भी एक operating system है DOS की full form होती है disk operating system तो अगर Oracle operating system नहीं है तो Oracle क्या है तो यह देखिए Oracle एक RDBMS है RDBMS जिसकी full form होती है relational database management system जो की database को manage करने के लिए use होता है तो आप याद रखिए कि Oracle एक RDBMS package है जिसकी help से database manage किया जाता है तो कई बार question आता है कि RDBMS की full form क्या होती है तो अभी मैंने बताया कि relational database management system अब आपके लिए last video के question का answer लेकिन उससे पहले मैं आप सब को बता दूँ कि government exam 2021 year में preparation के लिए मैंने एक new series start की है जिसका हम ये third set कर रहे हैं और अगर आपने previous sets को नहीं देखा तो ये top right corner में आपको एक i button आएगा आप उस पर click करके previous sets को भी देख सकते हो अब question use the dash feature to send a reply to recipients and originator of email it can include the original email जब आप email का reply करना चाहते हो तो आप उन सब को भी reply करना चाहते हो जिनको ये वली mail send हुई है और उस person को भी जिसने ये mail send की है तो आप कौन सा feature use करोगे तो इसका answer है reply all means आप जिनको mail send की गई है उन सबी को और जिसने mail send की है उसको भी mail का reply कर रहे हो तो answer reply all होगा ये question internet की section email में से लिया गया है email से regarding जितने भी questions आते हैं इस पर मैंने एक अलग से वीडियो बनाई है आप उस वीडियो को इस वीडियो के description से जाके देख सकते हो तो जितने भी email से questions आते हैं वो सारे के सारे आपको उस वीडियो में मिल जाएंगे अब आपके लिए आज का question Name the device that converts the text information into spoken sentences कोई भी written text को spoken sentences में convert करने के लिए कौन से device का use होता है ये question मैंने set to से लिया है तो आप comment box में इस question का answer जरूर दीजी अगर आपको इस वीडियो से कुछ सीखने को मिलता है तो आप इस वीडियो को like, comment and share करना मत भूले ताकि आपके friends भी इस वीडियो का benefit ले सके Thank you for watching